नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं LIC IPO के बारे में। LIC के जितने भी पॉलिसी होल्डर हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी, बहुत बड़ी न्यूज़, और मैं तो ये कहूँगा गुड न्यूज़ जो है LIC की तरफ से आई है। इसके बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। साथ ही साथ TATA POWER को रिन्यूएबल एनर्जी, सोलर एनर्जी में बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है 945 करोड़ रुपए का। इसके बारे में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। और साथ ही साथ आज दूसरा दिन था Tega Industries के आईपीओ का। ग्रे मार्केट प्रीमियम ऑलमोस्ट यहाँ पे डबल हो चुका है, इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव आज का ये वीडियो होने वाला है दोस्तों। और इसी तरह के शेयर मार्केट के लेटेस्ट वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले LIC के बारे में बताना चाहूँगा, life insurance corporation of India. दोस्तों LIC के जो चेयरमैन हैं उन्होंने जितने भी पॉलिसी होल्डर हैं उन सबको कहा है कि आप लोग अपने जो है पैन कार्ड अपडेट करवा लीजिए। किसमें? पॉलिसी में। अब ऐसा क्यों कहा गया है देख लीजिए। किसी भी कंपनी का जब आईपीओ आता है तो आप लोग देखते होंगे कि वहाँ पे एम्प्लॉई क्या होता है, एक एम्प्लॉयज़ के लिए अलग से रखा जाता है पोर्शन सब्सक्रिप्शन करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, और वहाँ पे उनको Benefit मिल जाता है। या कई कंपनी जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अपनी सब्सिडरी का आईपीओ लेके आई थी एसबीआई कार्ड्स का, तो उस टाइम पे जिन भी Shareholder के पास एसबीआई के शेयर्स थे उनको क्या मिला था, एक Shareholder रिजर्वेशन मिल गया था और वहाँ पे इजीली उनको आईपीओ में अप्लाई करने के लिए और कोटा भी उनके लिए रिजर्व रखा जाता है। तो दोस्तों कुछ ऐसा ही होने वाला है LIC के आईपीओ के अंदर। आप लोगों को पता है अब तक का इंडिया में सबसे बड़ा जो आईपीओ है ऐसा माना जा रहा है in terms of valuation IPO रहेगा। LIC is set to be the country's biggest ever IPO with the government aiming to raise up to rupees 90,000 crore from its stake sale. तो सोच लीजिए सरकार यहाँ पे डाइवेस्टमेंट कर रही है और 90,000 करोड़ रुपए जुटाना चाहती है सरकार। अभी तक का जो वैल्यूएशन बता रहा है तो इंडिया का सबसे बड़ा आईपीओ ये लिस्ट होगा। और इस आईपीओ में अगर आप LIC के यहाँ पे पॉलिसी होल्डर हैं, बॉन्ड्स हैं आपके पास LIC के, या आप LIC की जैसे जीवन बीमा जो है बाई कर रखा है आप लोगों ने यहाँ पे, तो आप लोगों को एक अच्छा खासा चांस है अप्लाई करने के लिए। लेकिन आईपीओ में अप्लाई करने से पहले आपको डीमैट अकाउंट चाहिए होगा और डीमैट अकाउंट के लिए आप लोगों को चाहिए होंगे पैन कार्ड। तो पैन कार्ड ज़रूर होना चाहिए, पैन कार्ड को अपडेट कराइए अपनी पॉलिसीज़ में और उसके बाद आप लोग डीमैट अकाउंट ओपन शुरू कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि मार्च तक, जी हाँ दोस्तों, मार्च 2022 तक ऐसे अटकलें लगाई जा रही हैं, बड़े-बड़े एनालिस्ट बता रहे हैं कि मार्च 2022 तक जो है LIC का IPO आ सकता है और बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है सभी Shareholder को, क्योंकि LIC कितनी प्रॉफिटेबल कंपनी है आप लोग समझ सकते हैं। तो दोस्तों डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में Zerodha, UPSTOX, Angel One जैसे दिग्गजों के जो हैं लिंक दिए गए हैं, लिंक पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे अकाउंट ओपन कीजिएगा। ऐसा माना जा रहा है कि LIC जब लिस्ट होगी तो इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है Reliance Industries, TCS और HDFC जैसे दिग्गज जैसी कंपनियों की लाइन में ये खड़ा हो जाएगा और बहुत बड़ी कंपनी ये पहले लिस्टिंग के दिन ही बन जाएगी। तो ये तो रहा दोस्तों पहला अपडेट LIC IPO के बारे में। दूसरा अपडेट देना चाहूँगा दोस्तों आप लोगों को TATA POWER कंपनी लिमिटेड। अब ये मान लीजिए TATA POWER और Adani POWER दोनों के दोनों एक दूसरे के क्या हैं, कंपटीटर हैं। रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में कंपनियां बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं। टाटा ग्रुप भी अच्छा खासा काम कर रहा है। रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में इसलिए काम किया जा रहा है, सबसे पहले तो सनराइज़ सेक्टर है। सनराइज़ सेक्टर होने की वजह से हर कोई यहाँ पे Investment करना चाह रहा है, क्योंकि फ्यूचर में सोलर एनर्जी का फील्ड बहुत बड़ा होने वाला है। यहाँ पे आप लोग देखेंगे दो सौ छब्बीस रुपये के करीब TATA POWER का शेयर चल रहा है और इस कंपनी की डिविडेंड यील्ड भी जब आप लोग देखते हैं तो zero point six nine percentage की है। Over the long run company ने 2115% के रिटर्न्स दिए हैं और आज कंपनी के अंदर जो है बहुत बड़ा ऑर्डर बुक हो गया और ऑर्डर बुक कंपनी की जो है बहुत फुल हो गई है। यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो largest solar and battery project है 945 करोड़ रुपए का TATA POWER को मिल चुका है। तो TATA POWER के लिए अगेन एक बहुत बड़ी ये बात है, 945 करोड़ रुपए का एक प्रोजेक्ट मिल जाना किसी भी कंपनी के लिए छोटी-मोटी बात नहीं होती है और वो भी इस कंपनी को मिला है। कहाँ से मिला है ये? Solar energy corporation of India से मिला है। एक 100 मेगावाट का EPC यानी कि engineering procurement construction solar project का जो है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया जाएगा। साथ ही साथ 120 मेगावाट का जो है utility scale battery energy storage system भी बनाया जाएगा, जो कि जो टोटल कॉन्ट्रैक्ट है 945 करोड़ रुपए का और 18 महीने के भीतर इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट होना है। कंपनी की ऑर्डर बुक फुल है पहले से ही, आप लोग देख सकते हैं। लगभग आप लोग देखेंगे तो 9000 करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पे ऑर्डर बुक है TATA POWER का, पहले से ही ये कंपनी का ऑर्डर बुक फुल है और अब ये 945 करोड़ रुपए का जो है प्रोजेक्ट इनको मिल गया है solar energy corporation of India की तरफ से, जिसमें कि इनको सोलर प्रोजेक्ट का निर्माण करना है। तो TATA POWER एक Multibagger स्टॉक में कहूँगा, लेकिन अगर आप कहेंगे कि शॉर्ट टर्म में कितने रिटर्न बनेंगे उसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन TATA POWER जैसी कंपनियों के शेयर्स अगर आप लोग लेते हैं, हर महीने एसआईपी करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं, तो यहाँ पे रिटर्न्स बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं फ्यूचर में। आज से पाँच से दस साल लेके चलिए, TATA POWER जैसी कंपनियाँ जो कि रिन्यूएबल सेक्टर में काम कर रही हैं आप लोगों को Multibagger रिटर्न्स बना के देंगी। तो यहाँ पे कंपनी ने ज़बरदस्त न्यूज़ दी है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा Tega Industries के आईपीओ के बारे में। अब Tega Industries करती क्या है, पहले ही मैंने बताया था, ये इस तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है जो कि माइनिंग के फील्ड में मेनली चाहिए होते हैं, प्रोसेसिंग के फील्ड में मेनली चाहिए होते हैं। कंपनी देखेंगे mining and bulk solids handling industry में काम करती है और ऐसा नहीं है कि कंपनी का काम केवल इंडिया में ही है, फॉरेन कंट्रीज से मैक्सिमम इस कंपनी की अर्निंग होती है। जी हाँ दोस्तों, तो ये तो रही न्यूज़ जो कि मतलब Tega Industries का आईपीओ आया था, एक तारीख से तीन तारीख तक इसकी डेट है, आज है दो दिसंबर, तो कल भी मौका है आप लोगों के पास। चार सौ तैंतालीस रुपये से लेकर चार सौ तिरपन रुपये पर शेयर का प्राइस बैंड यहाँ पे रखा गया था और दस रुपये की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है, एनएसई और बीएसई के ऊपर लिस्ट होने वाला है। ग्रे मार्केट प्रीमियम लेटेस्ट बताना चाहूँगा, डबल हो चुके हैं और शेयर पहले ही दिन डबल हो सकता है जिस तरह से अभी ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। तो अगर अभी तक भी आप लोगों ने अप्लाई नहीं किया है तो कल का दिन है, कल आराम से जाके आप लोग जब दस बजे के बाद पाँच, दस बजे से लेकर पाँच बजे के बीच जो है आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे सत्ताईस नवंबर के दिन दो सौ पचास रुपये का इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा था। उनतीस नवंबर के दिन देख सकते हैं तीन सौ रुपये, फिर अगेन तीस नवंबर के दिन भी तीन सौ रुपये का था। लेकिन एक दिसंबर जैसे ही आईपीओ ओपन हुआ चार सौ रुपये के करीब ग्रे मार्केट प्रीमियम पहुंच गया और दो दिसंबर के दिन चार सौ पचास रुपये। तो सोच लीजिए चार सौ तिरपन रुपये अपर जो है बैंड रखा गया है यहाँ पे, तो ऑलमोस्ट डबल हो जाएगा पैसा पहले ही दिन। अगर सब्सक्रिप्शन का स्टेटस आप लोगों को बताऊं, पहले दिन 4.67 टाइम्स हुआ था ओवरऑल और सेकेंड डे तीन बजे तक का डाटा बता रहा हूँ 9.32 टाइम्स। तो रिटेल कैटेगरी में भी आप लोग देखेंगे यहाँ पे अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन आया है। मैं कहूँगा कल जाके आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में यही तीन मेन इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचानी थी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसे लगी आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन। और साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ कहना चाहूँगा, डिस्क्रिप्शन में Zerodha, Upstox, aliceblue, Angel Broking and Profitmart के लिंक जो हैं दिए गए हैं, सभी के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें सभी की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।